नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का shikshapravah में। दोस्तों, मैं करुणा आज की इस वीडियो में लेकर के आई हूँ क्लास 11th के students के लिए उनके PAINTING SUBJECT के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स को। दोस्तों, ये आपके टर्म सेकेंड सिलेबस पर बेस्ड इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि जल्द ही आपसे आपके सेकेंड टर्म एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले हैं। तो दोस्तों, बहुत डिमांड के बाद मैं इस वीडियो को आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप shikshapravah पर पहली बार आए हैं तो shikshapravah को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आपके सिलेबस के रिगार्डिंग आपको वीडियोस तो मिलती ही रहें, इसके साथ ही साथ आपके रिजल्ट, आंसर की, मार्किंग स्कीम की भी जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ पर है वो है, मंदिरों को मूर्ति शिल्पों से सुसज्जित करने के क्या कारण होते हैं या होते थे। आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे सभी मंदिरों को मूर्ति शिल्पों से सुसज्जित किया जाता है, तो इसके क्या कारण होते हैं। तो मंदिरों की दीवारों, छतों व स्तंभों पर आकृतियों को प्रचुरता से उत्पन्न करने यानी कि बनाने की परंपरा प्राचीन काल से पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होती चली आ रही है। धार्मिक स्थलों को सजाने संवारने का पहला कारण होता था लोगों को उनकी ओर आकर्षित करना, और जो बेटा दूसरा कारण है वो होता है कलाकारों को रोजगार प्रदान करना। तत्कालीन कलाकार तथा मूर्तिकार अपनी रचनाओं में उन विषयों व कथानकों को उकेरते थे जो उनके संरक्षक चाहते थे, जिससे उनकी आकांक्षाएं और कलाकारों की जरूरतें पूरी होती थीं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है बेटा, गंगा का अवतरण, गंगा का अवतरण नामक मूर्ति शिल्प की रचनात्मकता का वर्णन कीजिए। तो बेटा, गंगा का अवतरण मूर्ति शिल्प पल्लवकालीन कला के बेहतरीन उदाहरणों में से एक है। यह तमिलनाडु के महाबलीपुरम में स्थित है। चट्टान पर उत्कीर्ण मूर्ति शिल्प ईसा की सातवीं शताब्दी में बनाया गया है। इस मूर्ति शिल्प में गंगा के पृथ्वी पर अवतरण की घटना को दो बड़ी ग्रेनाइट शिलाओं पर उकेरा गया है। दोनों शिलाओं के बीच में जो दरार है वहां पर नागराज और नाग कन्या को उकेरा गया है। इसके साथ ही मूर्तिकार ने सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी, जल तथा उसमें रहने वाले जीवों को भी इस मूर्ति शिल्प में दिखाया है। शिल्प में बहुत सी आकृतियों के साथ साथ एक आकृति दाढ़ी वाले व्यक्ति की है जिसकी पहचान भगीरथ के रूप में की जाती है। भगीरथ को एक पैर पर खड़े अपने दोनों हाथों को ऊपर की ओर किए हुए भगवान शिव से प्रार्थना करते हुए दिखाया गया है। शिव जटा से गंगा की एक धारा को मानव कल्याण हेतु पृथ्वी पर बहने दें, शिल्प के नीचे बने जो हाथी हैं उनको देखकर ऐसा लगता है कि जैसे संपूर्ण शिल्प का भार हाथियों ने अपनी पीठ पर उठा रखा है। इस शिल्प को कुछ लोग अर्जुन का तप के नाम से भी जानते हैं। तो बेटा ये है आपका सेकंड क्वेश्चन का सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो आपसे पूछा जा सकता है वो है भारतीय कांस्य मूर्तियों के इतिहास के बारे में आप क्या जानते हैं। तो भारत में कांस्य मूर्तियों का इतिहास सिंधु घाटी की सभ्यता से आरंभ होता है। आप सभी ने इस चीज़ को पढ़ा है, जहां से पुरातत्ववेत्ताओं ने कांस्य से बनी कुछ मूर्तियां प्राप्त की थी। कौन सी मूर्तियां मिली थी सिंधु से? नर्तकी, रथ, सांड की मूर्तियां। इससे यह सिद्ध होता है कि सिंधु घाटी के मूर्तिकार धातु विज्ञान या धातु को पिघलाकर उन्हें विभिन्न आकार में, रूपों में ढालने की कला से परिचित थे। और क्या कहते हैं इस शैली को? मधुशिष्ट शैली। तब से लेकर अब तक धातुओं को पिघलाकर आकृतियों में डालने की प्रक्रिया सततः जारी है। कुषाण काल, गुप्त काल में जैन तीर्थंकरों, बौद्ध और बोधिसत्वों, हिंदू देवी देवताओं की जो मूर्तियां हैं वो प्राप्त हुई हैं। इसके अतिरिक्त सातवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी के मध्य चोल व पल्लव शासकों ने भी मूर्ति शिल्पों का निर्माण कराया है। क्वेश्चन नंबर फोर जो मुझे लगता है पूछा जा सकता है वो है इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला की क्या विशेषताएं हैं। तो भारतीय संस्कृति व परंपराओं पर आधारित भवन निर्माण की कला के साथ जब इस्लामिक स्थापत्य कला को जोड़कर इमारतों का निर्माण किया गया तो वह कहलाई इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला। मुस्लिम वास्तुकारों ने स्थानीय संस्कृति व परंपराओं पर आधारित भवन निर्माण की विशेषताओं का अवलोकन किया, अध्ययन किया। उनमें से जो विधियां उनको उपयुक्त लगी उनका समावेश व अनुपालन उन्होंने अपने द्वारा निर्मित इमारतों में किया। इसलिए स्थापत्य कला के क्षेत्र में अनेक तकनीकों, शैलियों, आकारों, संरचनाओं व सजावटी अलंकरण का बड़े सोच विचार में उपयोगिता के आधार पर समावेश में अनुपालन होने लगा। इस प्रक्रिया के लगातार अभ्यास में आने पर नई संरचना और नई तकनीकों में नई शैलियों का विकास हुआ, जिसे इंडो सारसेनिक या इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला के नाम से जाना गया। क्वेश्चन नंबर पाँच, अपने आप अपने पाठ्यक्रम या फिर अध्याय में दी गई किस मूर्ति शिल्प से सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं और क्यों, व्याख्या कीजिए। तो बेटा इस क्वेश्चन का आंसर आप अपने आप देंगे कि कौन सी मूर्ति शिल्प आपको सबसे ज़्यादा बढ़िया लगी, क्यों बढ़िया लगी, उसके बारे में आप यहाँ पर डिटेल में लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मुगल स्थापत्य कला की क्या विशेषता है। तो मुस्लिम केवल एक देव शक्ति मोहम्मद को मानते हैं, हम सभी को पता है, जिसके कारण मूर्ति शिल्प चित्रों में किसी भी इमारत को सजाना मुस्लिम धर्म में निषेध होता है। अतः उन वास्तुकारों ने यानी मुस्लिम वास्तुकारों ने अपनी कला का प्रदर्शन कैसे किया? पत्थरों व प्लास्टर के ऊपर ज्यामितीय आकृति बनाकर। इसके अतिरिक्त उन्होंने सुलेखन द्वारा कुरेन की, कुरान की आयतों का प्रयोग भी सजावटी तत्वों के रूप में किया।
स्थापत्य कला की श्रेणी में चार बाग योजना जो एक विशेषता है और लयदार नुकीली मेहराब जो है वो मुगल स्थापत्य की निजी विशेषता है। अगर हम देखा, देखें तो चारबाग योजना, नुकीली मेहराब, कुरान का सुलेखन, आयतों का प्रयोग और ज्यामितीय आकृतियाँ जो उन्होंने इमारतों पर बनाई हैं, वो मुस्लिम स्थापत्य यानी कि मुगल स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें आपसे पूछा गया है मूर्ति, मूर्तिशास्त्र तथा अलंकरण के बारे में आप क्या जानते हैं। तो बेटा मूर्ति त्रिआयामी संरचना जिसको चारों तरफ से देखा जा सके, छुआ जा सके, मूर्ति शिल्प कहलाती है। इससे सरल डेफिनेशन कोई हो ही नहीं सकती मूर्ति की। एंड सेकंड मूर्ति शास्त्र, तो मूर्ति निर्माण की कला अथवा मूर्ति अध्ययन की कला मूर्ति शास्त्र कहलाती है। क्वेश्चन नंबर पॉइंट नंबर थ्री जिसमें पूछा गया है अलंकरण, तो किसी भी आकृति को सजाने या संवारने की कला अलंकरण कहलाती है। जैसे मूर्ति शिल्प को आभूषण पहनाना हुआ, इमारतों को मूर्ति शिल्पों से सजाना हुआ तथा किसी कविता को अलंकार के माध्यम से सुसज्जित करना हुआ, ये सारी चीज़ें अलंकरण कहलाती हैं। अब क्वेश्चन नंबर एट है जिसके अंदर निम्नलिखित की कलात्मकता का वर्णन आपको करना है और वो है, सबसे पहले आपसे पूछा गया है त्रिमूर्ति एलिफेंटा महाराष्ट्र। तो त्रिमूर्ति को महेश मूर्ति के नाम से जाना जाता है, आप सभी को पता है। यह मूर्ति शिल्प महाराष्ट्र में एलिफेंटा गुफा में स्थित है। यह एक चट्टान को काटकर बनाया गया मूर्ति शिल्प है जो नौवीं शताब्दी में बनाया गया है। चट्टान को काटकर उत्पन्न किए गए मूर्ति शिल्प में ये बेहतरीन उदाहरण है। यह मूर्ति आकार में विशाल है। तीन मुखों वाली इस मूर्ति में भगवान शिव को तीन रूपों में दिखाया गया है। तीन मुखों वाली इस मूर्ति को पहला मुख जो है सदाशिव, महेश्वर और महेश मूर्ति के नाम से भी जाना जाता है। बाईं ओर जो मूछों वाली मुखाकृति है वो भगवान शिव का भैरव रूप है। मध्य की मूर्ति में शिव को भव्य, शांत व सौम्य रूप के दर्शन होते हैं, जबकि दाएँ ओर की जो मुख्य आकृति है, मुख आकृति है, उसमें नारी रूप के दर्शन होते हैं। सेकंड मूर्ति शिल्प जो आपसे पूछा जा सकता है वो है झांझर वादक सूर्य मंदिर कोणार्क से जो मिला है। तो झांझर वादक मूर्ति शिल्प उड़ीसा में कोणार्क सूर्य मंदिर से मिला है। मूर्ति शिल्प गंग वंश के शासकों द्वारा तेरहवीं शताब्दी में उत्कीर्ण कराया गया है। यह एक स्त्री की आकृति है। इस मूर्ति शिल्प में एक स्त्री वादक को झांझर नामक वाद्य यंत्र बजाते हुए दिखाया गया है। इसके लिए उसने अपने दोनों हाथों को आगे की ओर बढ़ाए हुए हैं। इस मूर्ति के पैरों व टांगों की मुद्रा कुछ इस प्रकार की है मानो वह नृत्य कर रही हो। उसके गले में, बाहों में, कलाई पर, हाथों में, उंगलियों अथवा पैरों, कमर पर उसने आभूषण धारण किए हुए हैं। इस मूर्ति की मुद्रा आकर्षक है, किंतु वर्तमान में यह मूर्ति खंडित अवस्था में है।
तीसरा प्रश्न जो आपसे मूर्ति शिल्प के बारे में पूछा जा सकता है वो है नटराज। तो नटराज मूर्ति शिल्प को चोल शासकों के द्वारा तमिलनाडु के तंजावुर में कांस्य धातु से बनवाया गया है और यह बारहवीं शताब्दी में बनवाया गया है। वर्तमान में अगर आप ये मूर्ति शिल्प देखना चाहते हैं तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में देख सकते हैं। इस मूर्ति में भगवान शिव को अपने दाएं पैर पर संतुलन स्थापित करते हुए दर्शाया गया है तथा उन्होंने अपने दाएं पैर से अपस्मारा नामक दैत्य, जो कि बुराई का रूप है एक तरह से, उसको कुचलते हुए दिखाया है। उनके चारों हाथों को विशेष मुद्रा में फैले दिखाया गया है, जिसमें जिनमें से मुख्य दायां हाथ अभय मुद्रा में है। अभय मुद्रा आपको पता है आशीर्वाद देने वाली मुद्रा होती है और ऊपर के दाएं हाथ में उन्होंने डमरू वाद्य यंत्र को पकड़ा हुआ है। बाएं हाथ में ज्वाला है तथा दूसरा मुख्य बायां हाथ डोला हस्त मुद्रा में है, जो अभय हस्त मुद्रा से जुड़ा हुआ है। उनके केशों की लटें दोनों ओर दूर तक फैली हुई हैं। वह एक व्रत रूपी ज्वाला के मध्य नृत्य करते हुए दिखाए गए हैं। तो ये था नटराज मूर्ति शिल्प की कलात्मकता का विवेचन। और जो लास्ट आपसे है पूछा गया है वो है गोल गुंबज। तो गोल गुंबज को आप बताओगे कि गोल गुंबज कर्नाटक के बीजापुर में चूना पत्थर व ईंटों से बनी हुई एक इमारत है, जिसका निर्माण मोहम्मद आदिल शाह ने सोलह सौ उन्नासी मतलब सिक्सटीन फिफ्टी नाइन ईस्वी में किया है। यह मोहम्मद आदिल शाह का एक मकबरा है जिसको इंडो इस्लामिक शैली में निर्मित किया गया है। एशिया के सबसे बड़े गुंबदों में से एक है ये और इस इमारत के अंदर एक विशेष हॉल बना है। इमारत के चारों कोनों पर अष्टकोणीय सात मंजिलों वाली मीनारें बनी हुई हैं। इन मीनारों में गुंबदों तक, गुंबद तक जाने के लिए सीढ़ियां बनी हैं। गोल गुंबद मध्ययुगीन भारत की बेहतरीन शैलियों का मिश्रण है। इस इमारत की प्रसिद्धि का कारण इसका विशाल गुंबद है। तो बेटा ये थे आपके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सेकंड टर्म में बेस्ड। तो उम्मीद है कि जो आपका सेकंड टर्म का एग्ज़ाम आप लोगों के लिए आएगा उनमें यही क्वेश्चंस होंगे। ऑल ऑफ क्वेश्चंस यही उस एग्ज़ाम में होने की संभावना है। तो आशा करती हूँ बेटा ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। शिक्षा प्रवाह पर आप पहली बार आए हैं या अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।